गेंद बाजों के लिए नर्क और बल्ले बाजों ने डाला मैच में फर्क दोस्तों विशाका पटनम में पहला टी-20 आय मुकाबला खेला गया बारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जहां पर दिखा जैस तरीके का पिछ था विशाका पटनम का पूरा बैटिंग पैरडाइस था स्कुयर बाउंडरीज भी चोटी थी स्टेडियम की बले ही सामने वाली बाउंडरी लंबी हो लेकिन जब गेंद बल्ले के बीच में आ रही थी तो सारी की सारी गेंदे भार ही जा रही थी यानिके 40 ओवर खेले गए यानिके 20 ओवर पर साइड पहले बल्ले बाजी करी और अस्टेलिया ने सेकंड बैटिंग करी इंडिया ने यानिके भारतिय टीम ने अपना सक्सेस्फूल चेज भी करा 209 बारतिय टीम ने बना दी थे लेकिन 40 ओवर खेले गए टोटल उस पूरे मुकाबले में और 400 से जाधा रंस बने यानिके 417 रं यानिके बैटिंग फीस द बात करो तो अगर आप स्लोर वंस डालते हैं या स्पिनर धीमा गेन चोड़ते हैं बल्ले बाद से अगर गेन दूर रखते हैं तभी कुछ कोई नो कोई हो सकता था कि बचने का उनके पास सिलसिला होता लेकिन उसके अलावा कोई भी बचने का चांस नहीं था तभी तो जो जो है 220 के स्ट्राइक रेट से 50 गिंदों पे 110 रन मारे बहुत जादा चक्के लगाए और उने बहुत चौके लगाए अगर हम चौके चको की बात करें इस पूरे ओवराल 40 ओवर के मुकाबले में यानि के 20 ओवर पर साइड मुकाबले में इस T20 गेम में कितने लगे तो तरीके से गेन बाउंडरी की तरफ जा रही थी वो भी बहुत जबरदस थी तो आल इन ओल जो है रन फीस देखने को मिला इस बैटिंग पैरडाइज में विशाका पटनम में सूर कुमार यादव की पारी की बात करें बैलीस गेनों में 80 रन की पारी उन्होंने खेली 190 के स् और इशान किशन की बात करो उन्होंने भी 50 प्लस रंस की पारी खेली बहुत अच्छी पारी थी एंड में जो रिंकु सिंग ने फिरिश किया वो भी बहुत जबरदस था और उन्होंने पूरा पूरा इस्तेमाल किया देगे इंटेलियंस लगाई है किस तरीके से इस पिछ प्लस रंस की पारी के लिए पर लेकिन सारी जो महफिल लूटके और सेले के तरफ से वो जॉश इंग्लिश जिन्होंने मेडन हंड्रेट बनाया उस मुकाबले में भारत के खिलाफ पर दोस्तों आपकी क्या रहा है इस बारे में कि 40 ओवर जो है में 400 प्लस रंस बने यानि क कर दो